हाय दोस्तों, आज आ, हम बात करते हैं आ, मेरे सामने जो आ, दो तरह अलग अलग तरह के जो है जूते रखे हुए हैं, दोनों ब्लैक है है ना। आ, अब इसमें मैं आपको बता दूं, इस जो पैटर्न आता है, ये वाला जो पैटर्न है, ठीक है, आ, ये ओपन लेस का, ठीक है, ये जो होता है आपका derby shoe होता है और ये होता है आपका जो है Oxford shoe. हम जो कई बार हम लोग जो है कंफ्यूज होते हैं derby और Oxford में। जैसे कई बार ऑनलाइन हमें जो है परचेस करना रहता है, कहीं शॉपिंग के लिए जाना रहता है, तो उसमें derby जो एक ऑप्शन रहता है और एक Oxford एक ऑप्शन रहता है, ठीक है। तो Oxford और derby में डिफरेंस जो है हमको वो आ, समझना ज़रूरी है आज के दौर में, क्योंकि कई बार जब हम शॉपिंग करते हैं तो उसमें हर बार जो है वो उसमें डिस्क्रिप्शन जो लिखा होता है प्रोडक्ट का वो होता है इंग्लिश में। तो इंग्लिश में Oxford और derby का छोटा सा एक सिंपल सा मीनिंग है, ये जो होता है जिसके जो है लेस जो है ओपन साइड पे रहते हैं, जिसका ये जो साइड का जो पोर्शन है ये जो है लेस ओपन साइड पे रहते हैं, ऊपर की साइड रहते हैं, ठीक है। और इसमें जो है लेस रहते हैं, ये वैम्प जो है पूरा पोर्शन जो है ये वैम्प कहलाता है, तो वैम्प से जुड़े हुए होते हैं लेकिन क्लोज होते हैं, ठीक है। ये और ये दोनों में एक सिंपल लैंग्वेज में इसको ऐसे समझ सकते हैं कि ये जो कान निकले हुए होते हैं, जैसे कई बार बहुत सारे लोग जो है इसको कान बोल देते हैं, जूते के जो कान निकले हुए होते हैं लेस की जगह पे, तो ये होता है derby. और ये जो बिना कान वाला होता है, कान अंदर जुड़े हुए होते हैं, ये होता है Oxford, ठीक है। तो ये बहुत सिंपल सा जो एक डिफरेंस है दोनों में। और कई बार हम जो है इसकी वजह से जो परेशान होते हैं, कंफ्यूज होते हैं और शॉपिंग में हमको जो है प्रॉब्लम आती है। तो आ, ये छोटी सी चीज़ है, आपको अच्छा लगेगा और आपको नॉलेज मिलेगा उसके लिए। Thank you.